नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल HVS Studies में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपके लिए 30 जुलाई 2021 का Current Affairs लेकर आ गया हूं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके जरूर जाइएगा। लास्ट में आपके लिए एक क्विज रखा है, उस क्विज को जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं लास्ट डे के क्विज की। तो लास्ट डे का क्विज था कि अभी तक first ever Olympic gold medal in skateboarding में कौन जीता है? तो आंसर हो जाएगा जापान के यूतो होरिगोम। इनको अवार्ड मिला है, इनको मेडल मिला है, गोल्ड मेडल मिला है ओलंपिक में स्केट बोर्डिंग गेम में, और ये पहला गोल्ड मेडल है स्केट बोर्डिंग का। चलिए बात कर लेते हैं आज के Current Affairs की। तो which state government made Devaranya scheme to promote Ayurveda? Answer हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने आयुर्वेद को प्रमोट करने के लिए देवरान्य स्कीम लॉन्च की है। यहां पर आप देख सकते हैं मीटिंग चल रही है, यहीं पर अनाउंस किया गया था। जो ये आयुर्वेदा है ये आयुष मंत्रालय के अंदर आ रहा है और मध्य प्रदेश अब देवरान्य स्कीम के द्वारा अपने स्टेट में, अपने स्टेट में प्रमोट करने वाला है आयुर्वेद को। ये फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के गांव में, ग्रामीण इलाकों में और साथ-साथ शहरी इलाकों में भी। आपको बता दूं इस स्कीम के द्वारा बहुत सारे जो, अ, ग्रुप्स हैं उनको एक साथ लाया जाएगा। जैसे कृषि से रिलेटेड ग्रुप्स को एक साथ लाया जाएगा, कोई केमिकल बनाता है उनको एक साथ लाया जाएगा, और कोई ट्रांसपोर्टेशन करता है, ये सारी जो ग्रुप है इनको एक साथ लाकर कंबाइन किया जाएगा। और मेन फोकस है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना और साथ-साथ आयुर्वेद को प्रमोट करना। तो ये दो है, दो प्रोसेस है जो कि साथ-साथ काम करेंगे। मोस्टली फोकस होगा ट्राइबल एरिया को अच्छे से प्रमोट किया जाए जिससे कि इनका रहन-सहन आगे बढ़ सके। चलिए बात कर ले जो ये आयुर्वेदा है, आयुर्वेदा आयुष मंत्रालय के अंदर आता है और ये हुआ कहाँ है? मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश की यहां पर, अ, डिस्कस करें तो मध्य प्रदेश का डेवलपमेंट हुआ था 1 नवंबर 1956 को। कैपिटल है इनकी भोपाल और गवर्नर है इनकी Mangu Bhai C Patel. Chief minister Shivraj Singh Chauhan है। लेजिस्लेटिव यूनिकैमरल है, मतलब यहां पर सिर्फ असेंबली है। असेंबली में 230 सीट्स है, लोकसभा में 29 सीट्स है, राज्यसभा में 11 सीट्स है। हाई कोर्ट इनका जबलपुर में है, ये बात भी आपको याद रखनी है। ये एरिया वाइज दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर कौन है? राजस्थान। दूसरे नंबर पर कौन है? मध्य प्रदेश। तीसरे नंबर पर कौन है एरिया वाइज?
महाराष्ट्र और चौथे नंबर पर उत्तर प्रदेश। ठीक है, कुछ नेशनल पार्क की बात कर लें तो Bandhavgarh national park, fossil national park, Indira Priyadarshi Priyadarshini Pench national park, Kanha national park, Madhav national park, Panna national park, Sanjay national park और Satpura national park, Van Vihar national park यहाँ के नेशनल पार्क्स हैं। चलिए आपको बता दूं, जो मध्य प्रदेश है इसको टाइगर स्टेट भी कहा जाता है, आपको ये बात भी याद रखनी है। मैप से मध्य प्रदेश को जाने तो इसके पड़ोसी राज्य है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, ये इसके पड़ोसी राज्य हैं। मतलब टोटल पांच स्टेट हैं जो कि पड़ोसी राज्य हैं इसके। चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है टाइगर से ही रिलेटेड है कि we we when we celebrate international tigers day, answer हो जाएगा 29 जुलाई को। 29 जुलाई को हम लोग इंटरनेशनल टाइगर डे सेलिब्रेट करते हैं। डिटेल में अगली वाली स्लाइड्स में बताता हूं। यहां आप देख सकते हैं कोई तस्वीर लगाई हुई है। यहां पर बात करें तो ग्लोबल टाइगर डे कह लो या इंटरनेशनल टाइगर डे, ये 29 जुलाई को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इसका ये क्यों क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? क्योंकि टाइगर की जो पॉपुलेशन है वो बहुत तेजी से कम हो रही थी, बहुत ज़्यादा इनका शिकार हो रहा था, इसलिए उसको रोकने के लिए और टाइगर विलुप्त ना हो जाए, टाइगर समाप्त ना हो जाए, इसलिए ये 29 जुलाई को टाइगर को समर्पित किया गया डे और ये सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया गया। बात कर ले, ये ग्यारहवां इंटरनेशनल टाइगर डे हमने सेलिब्रेट किया है। पहला कब किया होगा तो आप इससे भी निकाल सकते हैं 2011 में। 2011 में पहला टाइगर डे, पहला इंटरनेशनल टाइगर डे सेलिब्रेट किया गया था। गोल यही है कि टाइगर को प्रमोट किया जाए, उनके जो शिकार है उनको रोक दिया जाए और बहुत ज़्यादा टाइगरों के जो नंबर कम हो चुके हैं उनको स्टेबल कंडीशन पर लाया जाए। ठीक है, अगर इस 29 जुलाई का अगर थी, इसकी थीम की बात करें तो थीम है their survival is in our hand, मतलब उनका सर्वाइवल हमारे ऊपर डिपेंड करता है, वो बात सत्य है। चलिए आगे बात करते हैं, कुछ डेज को रिवाइज कर लेते हैं जो पिछले मंथ के डेज हम रिवाइज करते हैं नॉर्मली। तो 17 जून को मनाया गया था world day to combat desertification and drought. 18 जून को मनाया गया था इंटरनेशनल पिकनिक डे। 19 जून को world sickle cell awareness day और 20 जून को वर्ल्ड रिफ्यूजी डे, 21 जून को world hydrography day, international yoga day, world fathers day और वर्ल्ड म्यूजिक डे मनाया जाता है। 23 जून को मनाया गया था international Olympic day, United Nation public service day, international widows day और 26 जून को मनाया गया था international day against drugs abuse और 30 जून को मोस्ट इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड एस्टेरॉइड्स डे मनाया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट डेज थे, यहां पर बता देता हूं आपको, इन्फॉर्म कर देता हूं कि जनवरी से जून तक की हमने एक ई बुक लॉन्च की है जो सिर्फ उनतीस रुपए की है और आने वाले जितने भी एग्जाम है ना वहां पर आपको लास्ट जो सिक्स मंथ का जो Current Affairs है वो बहुत अच्छे से हमने कवर किया है। कुछ इसकी ट्रायल वीडियोस भी हम डाल रहे हैं, अगर आपको बढ़िया लगती हैं तो आप इसे जरूर परचेज कर लीजिएगा। इंग्लिश भाषा में ये ई बुक है हमारी। चलिए अगला क्वेश्चन है, which city become only Indian city to make it to clean air catalyst programme. मतलब कि ऐसी कौन सी सिटी है जिसको क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम में शामिल किया गया है? एक ही सिटी है भारत की। आंसर हो जाएगा भारत की इंदौर सिटी। इंदौर सिटी को क्लीन कैटलिस्ट प्रोग्राम के लिए चुना गया है। अब इससे होगा क्या? देखो, एयर प्योरीफाई करने के लिए नगर निगम है या फिर वहां की राज्य सरकार है, वो कोशिश करती रहती है, लेकिन अगर नहीं क्लियर हो पा रहा तो उसको इंटरनेशनली ऑर्गेनाइजेशन मदद करेंगे। तो यहां पर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कौन-कौन से? यूएसएआईडी, डब्ल्यूआरआई और ईडीएफ, ये मदद करेंगे आपके स्टेट के, आपकी सिटी की एयर को क्लीन करने में, आपकी लोकल जो बॉडीज है उनके साथ। तो ये स्कीम में भारत की सिर्फ एक ही सिटी वर्ल्ड वाइज सेलेक्ट की गई है, लेकिन भारत की सिर्फ एक सिटी को चूज किया गया है जिसको आप कहेंगे इंदौर, या फिर आप कह सकते हैं क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया, इसको चुना है। और अब ये तीनों प्लस इंदौर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन और मध्य प्रदेश की जो पॉपुले-, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, ये सब मिलकर इंदौर की एयर को क्लीन करने की कोशिश करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स है, इस इंदौर की जो एयर है वो क्लीन क्यों नहीं हो पा रही। जब प्रॉब्लम पता चल जाएगी तो उसका नि-, निदान भी कर दिया जाएगा बहुत जल्दी। बात कर लें यूएसएआईडी, इसकी फुल फॉर्म है USA agency for international development. WRI की बात करें तो वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट है, और ईडीएफ की बात करें तो एनवायरमेंटल डिफेंस फंड है। इन तीनों प्लस ये दो की मदद से इंदौर को अब साफ सिटी के साथ-साथ साफ एयर भी प्रोवाइड कराई जाएगी। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है who appointed as Delhi police commissioner. Answer हो जाएगा राकेश अस्थाना। राकेश अस्थाना को दिल्ली पुलिस का नया कमिश्नर चुन लिया गया है। यहां पर आप देख सकते हैं राकेश अस्थाना, वो बीएसएफ के डीजी भी रह चुके हैं और अब वो दिल्ली, दिल्ली के लिए कमिश्नर चुन लिए गए हैं। अगर बात कर ली जाए दिल्ली की, तो मैंने बहुत जगह से डिटेल निकाली है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली कैपिटल कब बनी थी? 1951 को अनाउंस किया गया था। और जब बत-, आपसे बात की जाए फॉर्मेशन ऑफ यूनियन टेरिटरी, मतलब दिल्ली को यूनियन टेरिटरी कब बनाया गया, तो 1956 को। इसको नेशनल कैपिटल टेरिटरी कब बनाया गया, तो 1992 को। कैपिटल बनी, कैपिटल है ये हमारी नई दिल्ली, और इसको फाउंड किसने किया था? अनंगपाल तोमर ने। और डिस्ट्रिक्ट है 11, लेफ्टिनेंट गवर्नर, आपको मालूम होगा स्टेट में होता है गवर्नर और केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी में होता है लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है और वहां पर है लेफ्टिनेंट गवर्नर जिनका नाम है अनिल बैजल। चीफ मिनिस्टर तो बहुत फेमस है अरविंद केजरीवाल, और deputy chief minister most important हो जाते हैं मनीष सिसोदिया, बहुत ज्यादा ये चर्चित रहते हैं। लेजिस्लेचर इनकी यूनिकैमरल है, मतलब यहां पर सिर्फ असेंबली है जहां पर 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं और लोकसभा में 7 सीटें हैं। चलिए आगे बात करें दिल्ली। दिल्ली दो लोगों, दो स्टेट्स के साथ अपनी बाउंड्री को टच करता है, उत्तर प्रदेश और हरियाणा। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, who picked as new Lebanon prime minister? Answer हो जाएगा नजीब मिकाती। नजीब मिकाती को नया प्राइम मिनिस्टर चुन लिया गया है लेबनान का। यहां पर बात करें, उनकी तस्वीर आप देख सकते हैं। लेबनान की बात करें तो माइकल ऑन उनके प्रेसिडेंट है और इनकी कैपिटल बैरूत है। लेबनान, लेबनान पाउंड इनकी करेंसी है। यहां पर आप मैप में देख सकते हैं, ये एशिया का एक देश है और, अ, वेस्ट साइड में है एशिया के। अगले क्वेश्चन की बात करें, which state becomes the first state to reserve job for transgender persons? Answer हो जाएगा कर्नाटका ने। कर्नाटका ने अनाउंस किया है कि वो पहले स्टेट बन चुके हैं जहां पर ट्रांसजेंडर पर्सन को रिजर्वेशन गवर्नमेंट जॉब में दिया जाएगा। ये आप देख सकते हैं, कुछ तस्वीर लगाई है मैंने ऐसे ही कहीं से उठा के। कर्नाटका की बात करें तो कर्नाटका पहला स्टेट बन चुका है जो कि एक परसेंट, जो कि एक परसेंट रिजर्वेशन देने वाला है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को। तो ये जो, अ, रिजर्वेशन होगा ये किस तरीके से होगा? ऐसे होगा कि मान लो कोई जनरल कैटेगरी का ट्रांसजेंडर है तो उसे जनरल कैटेगरी से एक परसेंट सीट निकाल के दे दी जाएगी। और अगर मान लो वो एससी कैटेगरी का कोई, अ, ट्रांसजेंडर है तो एससी कैटेगरी में जो सीट आती है उन्हीं में से एक परसेंट सीट निकालकर ट्रांसजेंडर्स के लिए दे दी जाएगी। और अब, अब क्या बहुत पहले से मेल फीमेल के साथ एक और अदर्स का ऑप्शन भी आता है जो कि, अ, ट्रांसजेंडर्स भरते हैं। बात कर ले कर्नाटका सिविल सर्विस, इन्होंने क्या किया है, एक अमेंडमेंट निकाला है। वो क्या है, रूल 1977 को अमेंड कर दिया है और कर्नाटका ने अपने हाई कोर्ट में ये सब चीजें बताई हैं। आगे बात करें कर्नाटका की, तो कर्नाटका का फॉर्मेशन हुआ था 1 नवंबर 1956 को। कैपिटल है बेंगलुरु, डिस्ट्रिक्ट है 31, गवर्नर है थावरचंद्र गहलोत, चीफ मिनिस्टर है बसवराज बोम्मई और लेजिस्लेचर इनकी बाइकैमरल है, 75 सीट्स है काउंसिल में, असेंबली में 24 सीट्स हैं। राज्यसभा की 12 सीट्स हैं, लोकसभा की 28 सीट्स हैं। नेशनल पार्क की बात करें तो Anshi national park, Bandipur national park, Bannerghatta national park, Kudremukh national park, Nagarhole जिसको राजीव गांधी नेशनल पार्क भी कहते हैं। चलिए आगे बात करें, यहां पर आप मैप से जानिए जो कर्नाटक है इसकी कोस्टल लाइंस है, तो मतलब भारत के कितने स्टेट्स की कोस्टल लाइन है, तो 9 स्टेट, स्टेट्स की कोस्टल लाइन है। सबसे बड़ी कोस्टल लाइन किसकी है? गुजरात की। सबसे छोटी कोस्टल लाइन किसकी है? गोवा की। बाई कैमरल हमारे 6 राज्य हैं। बाई कैमरल मतलब जिनके पास असेंबली भी है और काउंसिल भी है, विधानसभा भी है, विधान परिषद भी है। तो कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तेलंगाना और महाराष्ट्र, ये 4 स्टेट इधर हो गए। उत्तर प्रदेश और बिहार, ये 6 स्टेट्स हैं जिनके पास बाई कैमरल, बाई कैमरल पद्धति है। अगले क्वेश्चन की बात करें, which company launch a new robotic company called Intrinsic? Answer हो जाएगा गूगल की पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट, उसने एक नई कंपनी लॉन्च कर दी है इंट्रिंसिक, जो कि रोबोटिक कंपनी होगी। यहां पर आप देख सकते हैं ये कुछ लोगों सा निकाल रखा है उन्होंने। गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट है जिसने इंट्रिंसिक नई कंपनी बनाई है जो कि रोबोटिक पर काम करने वाली है। कहां पर बनाई, कहां पर मैसाचुसेट्स कंपनी है उनकी, वो फैक्ट्री है, वहां पर उन्होंने इसको स्टैब्लिश किया है। चलिए आगे बात करें गूगल की, तो गूगल के फॉर्म, फाउंड कब हुए थे? सितंबर, 4 सितंबर 1998 को। फाउंडर है इनके लैरी पेज और सर्जी ब्राइन, हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है। सीईओ सुंदर पिचाई हैं जो कि भारत देश के हैं। रूथ परोट, रूथ पोराट, सीएफओ हैं और पेरेंट कंपनी इनकी मैंने आपको बताई थी अल्फाबेट इंक्रीमेंट। चलिए अगला क्वेश्चन है, Hubble find first evidence of water vapour at Jupiter moon Ganymede. Hubble space telescope belong to which space agency? Answer हो जाएगा नासा। हबल जो स्पेस टेलीस्कोप है ये नासा का, नासा का एक टेलीस्कोप है और इसने जुपिटर का जो मून है गैनीमीड, वहां पर पानी को खोजा है। पहले कुछ टाइम पहले इसने ऑक्सीजन खोजा था, बाद में पता चला था कि ऑक्सीजन, अ, प्योर वाली नहीं है, जिसको हम सांस लेने में यूज करते हैं वो वाली ऑक्सीजन नहीं है। तो हबल, हबल की बात करें तो 1998 में इसको स्पेस टेलीस्कोप मतलब इसको सेट कर दिया गया था और वो गैनीमीड की इमेजेस लेता रहता है। एक समय पर उन्होंने ऑक्सीजन को भी खोजा था, लेकिन वो जो इंफॉर्मेशन थी वो गलत हो गई। गलत ऐसे हो गई कि प्योर ऑक्सीजन नहीं थी जो हम अपने अर्थ में, अपने, अ, रेस्पिरेशन में लेते हैं, जो सांस के आदान प्रदान में लेते हैं। बात कर ले, पहला वाटर वेपर इसने गैनीमीड में गैनीमीड जो कि जुपिटर है, जुपिटर का मून है, वो उस पर खोजा है। और नासा का ये है, ये आपको ध्यान रखना है, नासा का हबल स्पेस टेलीस्कोप है ये, ठीक है। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन से पहले नासा के बारे में जान लेते हैं। नासा की फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration. और फॉर्म ये बने कब थे? तो जुलाई 29 जुलाई 1958 को बने थे। हेडक्वार्टर इनका वॉशिंगटन डीसी में है, जो कि यूएसए की कैपिटल भी है। एडमिनिस्ट्रेटर इनके हैं बिल नेल्सन, मोटो है इनका for the benefit of all. चलिए अगला क्वेश्चन है, legend Nandu Natekar passes away belong to which sport? Answer हो जाएगा बैडमिंटन। ये बैडमिंटन के लेजेंड है, अर्जुन पुरस्कार इनको मिला हुआ है। ये उनकी आप तस्वीर देख सकते हैं। अचीवमेंट्स मैं यहां पर बताता हूं। बैडमिंटन के प्लेयर हैं नंदू नटेकर, ये अभी पा, पासेस अवे हो चुके हैं, मतलब इनकी डेथ हो चुकी है। इंटरनेशनल टाइटल ऑफ टाइटल इन्होंने जीता है 1956 में भारत के लिए। वो जो टूर्नामेंट था वो हुआ कहां पे था? कुआलालंपुर में हुआ था। और ये पहले बने थे जिन्होंने इंटरनेशनल टाइटल कोई भी बैडमिंटन में जीता था। कब जीता था? 1956 में जीता था। और ये टोटल 100 नेशनल और इंटरनेशनल टाइटल जीत चुके थे और ये भी ये भी एक रिकॉर्ड है अपने में। बात करें इनको अर्जुन अवार्ड मिला है, अर्जुन अवार्ड 1961 में इनको दिया गया था। और नए आपको मालूम होगा अर्जुन अवार्ड की स्टार्ट मतलब देना कब शुरू किया गया था? 1961 में ही देना शुरू किया गया था। मतलब पहले अर्जुन अवार्ड प्राप्त करता आदमी है ये। यहां पर बात करें आज के क्विज की, तो आज का क्विज है Indo Russian joint military drill exercise Indra 2021 to be held in. आपको चार ऑप्शंस में से आंसर बताना है, कहां पर जो इंद्र एक्सरसाइज है वो हो रही है इस साल, ये आपको बताना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि एटलीस्ट 10 लोगों को आप जरूर शेयर करेंगे जो तैयारी कर रहे हैं, जिससे कि वीडियो शेयर हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सके इस वीडियो से। आपका बहुत आभार रहेगा, धन्यवाद आपका यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो अच्छी लगे तो।